नमस्कार अमके नियुसमा को सौगते माहुदीप शिका पुलिटिक के श्रू आत्खबरों से देरादूर में उत्राखंड विदानसब अध्यक्ष रितोखंडूर्टी भूशन ने अंतराश्ट्रिय योग दिवस की सभी प्रदिश्वास्यों को हार्दिक बधाई एवं शुपकाम नाई दी विदानसब अध्यक्ष ने कहा कि भारत सपेत दुनिया भर में 21 जून को आटवा अंतराश्ट्रिय योग दिवस मनाया जाएगा उन्होंने कहा कि प्रदानवंतरी नरिंट मोती के प्रयासों से अंतराश्ट्रिय योग दिवस की शुरूआत होई और आज पूरे विश्व में योग को लेकर जागरुपता बड़ी है उन्होंने कहा कि योग भारत की प्राचीनतम और समरत परपरा की पहचान है यसी लिए हम सभी को योग के महत्व को समझना चाहिए और अपने दैनिक जीवर में इसे शामिल करना चाहिए डेरा दून से अपने इश्व कुपता की रिपोर्ट जून को अंतराष्टे योग दिवस हैं मैं सभी उत्राखन वासियों को योग दिवस की फिर सारी शुपकामनाएं और बढ़ाई देती हूँ 2015 में आदर्णिय प्रधान मंत्री जी की महनत के बाद योग दिवस यूएन ने खुशित किया था 21 जून को हम सब जानते हैं कि योग हमारी देश का एक पुरानी पद्धती है और आज पूरे विश्व पतल पर उसको माना जाता है सराहा जाता है मुख्यमत्री पुशकर सिंग धामी के नेटरतव में सरकार आपके द्वार अभियान कारे कर रही है साधी सरकार जनता के हितों के लिए अक्रिसर हो रही है बात स्वास्त विभाग की करें तो स्वास्त विभाग लगतार जनता के हितों के लिए कारे रत है वहीं हॉस्पिटल में 200 से उपर टेस्ट प्री किये गए जिससे जनता में खुशी की लहर है वहीं दोसी और आपतकालिन सेवा के लिए 108 और स्वास्ट से समवंधित किसे भी जानकरी के लिए 104 और गर्भवती महिलाओं को अस्पताल तक पहुँचाने के लिए 102 नंबर पर डायल कर सुवीधा का लाब ले सकते हैं वहीं सरकार लगतार स्वास्ट सेवाओं को स्रट करने की दिशा में आगे कदम बढ़ा रही है जिससे आम जन्मानस को स्वास्ट लाब मिल सके उत्राखंड से स्टेट हैट अवनीश चैन की रिपोर्ट कींड सरकार के अगटीपत यूशना को लेकर देश भर में विरोध प्रदाशन जारी है जिसमें कई रेलवे स्टेशन उपर आगजनी की घटना भी देखने को मिली वहीं विरोध को देखते हुए लालकुआ रेलवे स्टेशन पर सरक्षा व्यवस्ता चाक चौबन दिखाई दी सुमवार को कुमाओ के सबसे बड़े रेलवे स्टेशन लालकुआ में रेलवे स्टेशन बल और राच के रेलवे पुलिस द्वारा अभ्यान चलाए गया से नवनिर्वाचित सभसद मालवती देवी को नगरपाली का सभगार में पद और गोपनियता की शपत दिलाई गई शपत पाली का चेर्मेन अमरीश गर्ग ई-ओ सुरेंड कुमार और सभसदों की मौजूदकी में दिलाई गई नवनिर्वाचित सभसद के पुत्र बिजेंडर पांचाल ने कहा कि वाट की जनता ने जिस प्रकार उनकी माता पर भरोसा जताया है उनका परिवार भी जनता को निराश नहीं होने लेगा विकास कारियों के साथ ही दुख दर्द में भी वे जनता के साथ हमेशा खड़े नजर आएंगे बतारे कि भाशपक की मालवती देवी 33 वोट से जीत कर सवसद बनी है उन्हें कुल 308 मत मिले जबकि उनके सामने निर्दली चुनाव लड़ी नीरु गोयल वा पूजा पांचाल को बराबर 275-275 वोट मिले लकसर से जस्वीर सिंग की रिपोर्ट हमारी माता जिने शपत ली है और जो भी कारे दो साल से छूटे वे थे ए पूरी निष्टा और मांदर के साथ जो भी कारे मेरे मेरे बच्चे वे हैं उनको मैं पूरी मांदर साथ पूरा करने का कोश्चित करूंगा और मुझे पूर्ण विश्वास है कि हमारे नगर छेत्री विकास के दिए पूर साहयोग हम देगी कि आज मालवती जी को हमने सपत दिलाई है इस नगरपालिका के प्रांगण में और मैं समझता हूँ कि ये तो भाग्यसाली है ही है पर इनका जो पूत्र है बिजंदर पांचाल ये भी भाग्यसाली है और तीन बच्चों की वज़े से इसका जो निरस्थ हुआ था पद उन्ह पारको टिहरी में रन फॉर यूगा का योजन किया गया स्टोरान विधायक पिशोर उपाध्याएवा जिला अधिकारी ईवा आशीश श्रीवास्टफ ने रैली को हरी छंटी दिखा कर रवाना किया रैली जिला मुख्याले से शुरू होकर शेहर के प्रमुक मार्गों से काली गई इस अफसर पर बालक वर्ग बालिक वर्ग महिला वर्ग तथा पुरुष वर्ग में प्रतिभागियों द्वारा प्रतिभाग किया गया वही रन फॉर योगा कारिक्रम में प्रतिभाग करने वाले प्रथम दिप्तिये और प्रतिभागियों को मैडल सर्टिफिके जिसमें मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी, डिजीपी अशोक कुमार, मेयर सुनील उन्याद, गामा विधायक विनूद, चमूरी विधायक खजान दास वा कई गण मानने नागरिक ने घंटा घर से MKP चौक तक दोड में हिस्सा लिया इस मौके पर मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी ने देशबास्यों सहे तुत्राखन प्रदेश की जनता को योग दिवस की पूर्व संध्या पर बधाई दी इसके साथ युनों ने प्रधान मंत्री नरेडर मूदी को भी धन्यवाद ग्यापित किया मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी ने कहा कि योग करने से सभी निरोग रहेंगे और लगतार योग करते रहें देहरादूर से अमनेश कुपता की रिपोर्ट भारत मता की करो योग चार धाम के साथ ही सिखूं के पवित्र तीर्थ स्थल हिमकुंड साहिब की यात्रा भी जारी है अभी तक हजारों से जादा तीर्थ यात्री गुरुदारा हिमकुंड साहिब में मत्था टेक चुके हैं वहीं अब हिमकुंड साहिब में बर्फ बारी शुरुख हो गई है जिससे यहां ठंड भी बढ़ गई है लेकिन फिर भी तीर जी आतरी इसका जमकर लुट्फ उठा रहे हैं बतारे के शरीवार की बीती शाम खराब मौसम के चलते गुरुदारा प्रबंदर ने श्रद्धालों से गोविंद घाट और घंगरिया लोटने की अपील की थी जानकरी कनुसार आज भी मौसम खराब है वहीं मौसम विफाक की माने तो आज प्रदेश में कुछ जगों पर बारिश हो सकती है बतारे के 22 मई को हिमकुंड साहिब के कपाट खुले थे सबसे खास बात है कि हिमकुंड छील के किनारे बसा हुआ है बर्फ की उची-उची चोटियों से घिरे होने की वज़ा से यहां का वातावरन बहुत शान्त है यहां साल में 7-8 मईने बर्फ जमी रहती है हिमाले की गोध में बसे हिमकुंड साहिब में हर साल लाकों शधालो दर्शन के लिए आते है देश भर पे चारों और अगनीपत योशना का विरोध करते हुए युवा नजर आ रहे है वहीं उत्राखंड में भी इसका विरोध देखा जा रहा है जिसको लेकर आज पूरे देश में भारत बंद का एलान युवाव ने किया था लिकिन उससे पहले कहीं न कहीं पुलिस प्रशासन अलट मोट पर होता हुआ नजर आया डीजीपी अशुक कुमार की माने तो उनका साफ तोर पर कहना है कि युवा पीड़ी को समझाने की जरूरत है और उन्हें किसी भी प्रकार की शांती भंग नहीं कननी चाहिए इस योजना से व्यक्ति को दो-दो तरह की नौकरी करने का अफसर मिलेगा मेरा युवाओं से अनुरोध है कि यदि कोई युवा हुड़दंग मचाता है नजर आता है उस पर कड़ी से कड़ी कारवाई की जाएगी देहरा दूल से अपनी इश्कुपता की रेपोर्ट फोज में भी जा सकते हैं बाद में पुलिस में भी आ सकते हैं और जो भी उनके मन में है शांती पुर्वक कीरना चाहिए अगर कोई धर्णा पर्दिन करने की प्लैनिंगी भी करता है तो उसे शांती पुर्वक करना चाहिए यही मेरा नुरोध है उत्तरकाशी में सोमवार को आजादी का अमरत महसफ विश्वयोग देवस एवं फिट इंडिया अभिहान के अंतरगत रन फॉर योग महरतन दौड का आयोजन किया गया महरतन दौड को जिला अधिकारी अभिशेक रुहिला ने हरी जंडी दिखा कर रवाना किया वहीं अभिहान के माध्यम से जिला इस्तरी अधिकारियों, करमचारियों एवं शहर के युवाओं ने योग के प्रती लोगों को जागरु करने का संदेश दिया साथी रनफ और योग करिक्रम में जीतने वाले प्रती भागियों को ट्रैक सूट और टीशट देकर समानित किया गया साथी जिला अधिकारी ने 21 जून को आयोजित होने वाले विश्व योग दिवस में शामित होने की अपील गी उत्तरकाशी से विनीत कर्सवाल की रिपोर्ट प्रिट इंडिया मुमेंट और अंकराश्टर योग दिवस के उपनक्ष में आज जिला मुख्याले उत्तरकाशी में रनफ और योगा करिक्रम का आयोजिन किया गया इसमें शहर के युवाओं ने भर्चड के इसमें हिस्सा लिया और हर वर्ग के लोगों ने इसमें प्रतिभाग किया है और बहुत अच्छा यहां दोड का करिक्रम हुआ है तो मेरा अनरोध सभी जन्तदवासियों से है कि अपनी सेहत पे ध्यान दे रूदर प्रया के पुलिस उपाधिक्षक प्रभूद कुमार घिल्डियाल ने अकनी पत विरूद को लेकर युवाओं और उनके परिवारों को समझाईश दी उन्होंने कहा कि सरकार के स्योशना से युवा देश प्रेम और एक जिमेदार नागरिक बनेंगे पुलिस उपाधिक्षक प्रभूद कुमार घिल्डियान ने युवाओं को कहा कि वे किसी भी भेकावे में ना कर सडकों या सरकारे संपत्यों को नुकसान न पहुंचाएं रूदर पुर से सत्यपाल नेगी की रिपोर्ट कुमाओ के अंतिम रेल सेवा काट गोदाम रेलबे स्टेशन पर समाप्त हो जाएं और यहां से शुरू होता है कुमाओ के पहाड़ी पर्रिटक स्थलों का सफर जैसा कि आप जानते हैं कि इन दिनों बच्चों के स्कूल की छुट्टिया चल रही है इन छुट्टियों को परिवार दोस्तों के साथ किसी हिल स्टेशन पर गतीर करना हर किसी की पहली पसंद होता है फिर चाहे वो बच्चा हो या बुड़ा ऐसे में कुमाओ की हुबसूरत वादियों में लोगों का आगमन शुडू हो गया है तो आए जानते हैं परिटकों की पहली पसंद कुमाओ के बारे में हल्तवारी से तीपक अधिकारी की रिपोर्ट सब आज करके बच्चे हाई टेक हो गया है एक्शली जो है हल्तवानी में कुमाओ कमिशिनर दीपक राबत अक्षन मोट में नजर आए कमिशनर ने नजोल भूमी का निरिक्षण किया निरिक्षण के दोरान उन्होंने अधीकारियों को जरुरी दिशान निर्देश भी दिए बतादे कि नैनिताल के हल्दवानी में बड़े पैमाने पर सरकारी नजूल भूमी खाली पड़ी है जिस पर लंबे समय से भूमाफियाओं की कबजे और अतिक्रमन की शिकायतें मिल रही है इतना ही नहीं कई जगों पर अतिक्रमन कारियों ने इस्थाई अतिक्रमन तक किया है वहीं सरकारी विभागों की जमीन भी भू माफियाँ से नहीं बच पाई है ऐसे में मुख्यमंत्री के निर्देश पर प्रशासन ने सारी सरकारी भूमी को जिन्हित करना शुरू कर दिया है इसी कड़ी में कुमाओ कमिशनर दीपक रावत ने रविवार को कई सरकारी नजूल भूमी का निरिक्षन किया इस दौरान उन्होंने सिटी, मजिस्ट्रेट, स्जीम और मुख्यनगर आयुक्त को सरकारी भूमी को खुर्द बुर्द करने वाले लोगों के खिलाफ कारवाई करने के निर्देश दिये मुख्यमत्री पुषकर सिंग धामी ने रविवार को सैस्ट्र धारा रोड में दून डिफेंस ड्रीमर्स वा नगर निकम दहरा दून द्वारा स्वचिता कारिक्रम में हिस्सा लिया ये कारिक्रम क्लीन सिटी ग्रीन सिटी यही है मेरा ड्रीम सिटी थीम पर आधरित रहा इस दौरान उन्होंने छातरों के साथ सड़क पर ज़ाडू लगाकर स्वचिता का संदेश दिया सीयम ने कारिक्रम को संबोधित कर कहा कि हमें दून को क्लीन सिटी ग्रीन सिटी बनाना है क्योंकि आने वाले समय में इस शहर का मैधव और बढ़ने वाला है उन्होंने कहा कि हमें ये सुनिष्टित करना होगा कि प्रकृति द्वारा दिये गए संसाधन इवं सुन्दर्ता आने वाले भविश्य के लिए भी बचे इसके लिए आज हमें सवचिता का संकल्प लेना है उन्होंने कहा कि दहरादून शहर देश के प्रमुक शहरों में से एक है इसकी सच्चता से हम पूरे देश में पर्यावरंड के प्रती सकरात्मक संकेर दे सकते हैं सांतिय सीयम ने युवाओं से विशेश तोर पर सचिता जैसे कारिक्रमों में जारा से जारा जुडने का आगरे भी किया MKN News की Desk Report बहुत तेजी से जो सबसे पहले कारिक्रम शुरू किये उन कारिक्रमों में एक कारिक्रम है नियम फिरुद बने राशनकार्ट को सरेंडर करने के अभ्यान से पूर्ती विभाग को खासा फायदा हो रहा है बतारे के पौर्डी जन्पत में दो महीने के अंदर अब तक साड़े ग्यारा हजार उभ्योक्ताओं ने अपने राशनकार्ट विभाग में सरेंडर करवा दिये हैं जिन से लगभग 40,000 यूनिट अब तक खत्म हो चुकी है ऐसे में सरकारी राशन आवंटन की विभिन यूजनाओं में 40,000 व्यक्तियों को अब तक नियम विरुद मिलते रहे राशन की बज़त होने से विभाग भी उसाहित है पौर्डी से मुकेश बच्छीती की रिपोर्ट जैसे आपको बता रहा हूँ कि हमारे SFY इसमें हम साढ़े साठ किलो गेउँ और चाफल में लाके देते हैं यह हमारे लगभग 3,000 का डिलिट होगे हैं तो साढ़े 3,000 इंट उ साढ़े साथ यह हमारा रेगुलर में है और फिरी में बात करें तो फिरी में भी हम पर यूनिट में पांच केजी रासन दे रहे हैं तो 28,000 यूनिट पी एचेज की हो गई और 5,600 यूनिट अंतियोदय की हो गई तो 27,000 लगभग 33,000 यूनिट जो हम निशुल के वितरन कर रहे हैं इतनी के हमारपस बचत होगी है कोटद्वार में विधान सभाध शरितो खंडूडी भूशन के प्रयासों से पधंपुर में कोटद्वार के शिर्टवासियों को सास्थ सीवा का लाब पहुचाने के लिए निशुल कचिकिस्सा जाज परामश्व दवा वितरन शिविर का आयोजन किया गया इस शिविर के दौरान 3000 से अधिक लोगों ने सास्थ परिक्षन का लाब लिया वही सास्थ शिविर का शुभारम विधान सभा अधिक्ष ने विरीवत रूप से किया इस दौरान विधान सभा अधिक्ष ने शिविर में लगे परिक्षन स्टॉल का निरिक्षन किया और सास्थ परिक्षन करने पहुचे लोगों का हाल जाना वही उन्होंने कहा कि चिकिसकों की कमी से जूज रहे कोटद्वार के अस्पताल में जल्द ही चिकिसकों की निप्ती होगी कोटद्वार से अजय सिंगी रिपोर्ट के कुम की जाच यहां पर हो रहे हैं साथी साथ जैसे आपने देखा लंग्स की फेफ़रों की जाच हो रही है उत्राखण में पैट्रोल और डीजल की नए रेट जारी कर दिये गए हैं वहीं राजधानी दहरादूर में कल पैट्रोल 18 पैसे और डीजल की दाम में 20 पैसे की कमी हुई वहीं देहरादूर में कल पैट्रोल 95.28 रुपे प्रती लीटर और डीजल 90.29 रुपे प्रती लीटर बिक रहा बतारे कि पैट्रोल डीजल की नए रेट जारी हो गए हैं हर दित सुभा 6 बजे पैट्रोल और डीजल की कीमतों में बदलाव होता है पिछले कई दिनों से प्रदेश में तेल की कीमतों में उतार चड़ाओ देखने को मिल रहा है वहीं पैट्रोल और डीजल के दाम में एकसाइज ड्यूटी, डीलर कमिशन, वैट और अन्य चीज़ें जोडने के बाद दामों में इजाफा होता है वहीं हरीद्वार में कल पैट्रोल के दाम में साथ पैसे और डीजल के दाम में भी साथ पैसे की बढ़त देखी गई है ऐसे में हरीद्वार में पैट्रोल के दाम 94 रुपे 46 पैसे प्रती लीटर और डीजल के दाम 89 रुपे 57 पैसे रुपे प्रती लीटर है कुमाओ की बात करें तो हल्दवानी में पैट्रोल डीजल के दाम यधावद बने हुए हैं वहीं हल्दवानी 94 रुपे 44 पैसे और डीजल 89 रुपे 58 पैसे में बिकरा है उधर रूद्रपुर की बात करें तो पैट्रोल 94 रुपे 62 पैसे और डीजल 89 रुपे 82 पैसे प्रती लिटर बिकरा है रूद्रपुर में कल डीजल के दाम में 7 पैसे की बढ़ोतरी देखी गए है M.K.N. News की Desk Report भारत के जैवडिन थ्रो एटलीट चोपडा ने ट्रीनिदाद और टॉबेगो के कैशॉन वालकोट और वर्ड चैंपियन ग्रेनाडा के एंडर्सन पीटर्स को पीछे छोड़कर स्वर्ण बदक हसल किया जैवडिन थ्रो के चैंपियन खिलाडी नीरच चोपडा ने फिनलैंड में हो रहे कुवार्तानो गेम्स में शनिवार को अपने पहले प्रयास में ही 6.600 मीटर दूर भाला फेक कर गोल्ड मैडल को अपने नाम किया बता दे कि उन्होंने कुछ ही दिन पहले नाया नैशनल रिकॉर्ड बनाया था उनका टोक्यो ओलम्पिक्स के बाद ये दूसरा कॉम्पिटिशन है जिसमें वे हिस्सा ले रहे हैं एमकेन न्यूस से डैस्क रिपोर्ट उत्राखंट के चमॉली में मौसम ने अपना मिजास बदला है जिसके चलते पूरी जहमा जहम बारिश होती रही वहीं उचे शेतों में बर्फबारी का दौर जारी है जिससे लगतार तापमान में ग्रावट हो रही है जिसके चलते उसम खुशनुमा हो गया वहीं इस दोरान यात्रा पर आईश अध्धालों को भारी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है चमॉली से नीरच कंडारी की रिपोर्ट उत्रखंड के रूदर प्रयाक में सच्चता अभियान चलाया गया जिसमें रैड क्रॉस सोसाइटी, ग्राम पंचायत, मरोटा, घोलतीर और पुलिस विभाग शामिल हुए इस दोरान उन्होंने राश्ट्रिय राजमार्ग 58 पर फैले कूडे को साफ किया और लोकों से सड़क पर कूडा नाव फैकने की अपिल की और तीन कुंटल कच्रे को इखटा किया गया वहीं अभियान के दौरान सडक पर कुड़ा फेकने वाले लोकों से ही कुड़ा साफ करवाया और समझाइश दे गई रूडर प्रयाक से सत्यपाल नेके की रेपोर्ट किन्री ग्रामिट विकास और पंचायती राज मंत्री ग्रीराज सिंग उत्राखंड के दहरादून पहुंचे जहां बीजेपी के कारेकरताओं और संस्कती विभाग के टीम ने ढोल डमव और मसक बीन की प्रसुपी देखकर उनका स्वागत किया इस दौरान दिल्ली प्रवास पर गयर प्रदेश के पंचायती राज ग्रामिट निर्मान और संस्कती मंत्री सत्पाल महराज जौली ग्रांट एयरपोर्ट पर केंड्री मंत्री के साथ रहे जिसके बाद केंद्रिय मंत्री ने Forest Research Institute और इंदेरा गांधी National Forest Academy के विजिट के लिए निकल गए उत्राखंड से State Head अपनी शेयन की रिपोर्ट अकली खबर उत्राखंड के लगसर से है जहां बतेडी गाओं में किसान मोर्शा की बैठक हुई जिसमें किसान मोर्शा के राश्री अधक्ष गुलशन रोट ने कहा कि किसानों को अपनी समस्याओं के समधान के लिए एक जुट होकर मज पर आना होगा और आंदोलन करना होगा और किसानों ने जब जब आंदोलन किये हैं तब तब सरकार को जुकना पड़ा है इस मौके पर लक्सर शेत्र किसान नीता, संदीब बागडी और देविंडर चौधरी ने किसान मोर्शा की सदसिता ग्रहन की लक्सर से जस्वीर सिंग की रिपोर्ट उत्राखंड के मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी ने IRDT आडिटोरियम में आयुजेत पत्रकार यूनियन के दिफ्तिये प्रांतिये संबिलन में हिस्सा लिया इस अफसर पर मुख्यमंत्री ने प्रदेश में शिक्षा सौस्त समा सिवा जैसे विभिन शेत्रों में उत्करष्ट कारे करने वाले लोगों को पत्रकार यूनियन देव भुमी रतन अवोर्ट से सम्मानित किया इस दोरान उत्राखंड पत्रकार यूनियन की समारिका का भी विमोचन किया गया इस अफसर पर प्रमुक सर्चिव अभिनव कुमान ने कहा कि सरकारी सीवा में आने से पहले वे भी पत्रकार रहे हैं ये सायोग ही है कि उन्हें आज पत्रकारों के साथ सायोगी के रूप मे कार्य करने का भी अफसर मिला उत्राखंट से स्टेट हैट अपनी शैन की रिपोर्ट अब खबर नैनिताल से है जहां चौकी प्रभारी खेतना S.I. दिलीब कुमान ने ग्रामिन शेत्र का भ्रमण किया भ्रमण के दोरान S.I. ने उल्गौर रूप सिंग धूरा के लोगों की समस्याएं जानी और उन्हें जागरुप करते हुए यातायात नियमों का पालन करने के भी निर्देश दिये साथी स्कूल कॉलिज में हो रहे शूषन से बचाओ संबंदी सुझाओ दिये उन्होंने बताया कि किसी भी प्रकार से सार्वजनिक संपत्ती का नुकसान करने वकानून वबस्ता भंग करने वालों के खिलाफ पुलिस द्वारा कड़ी कारवाई की जाएगी नैनी ताल से तीज सिंग की रिपोर्ट उत्रखन के चमोली में आजादी के अमरत महसव के तहट एक सप्ता तक चलने वाले योग कारिक्रम के अंतरगत सुमवार को कलेक्टरेट परीसर में रन पौर योगा रैली का आयोजन किया गया रैली के माध्यम से आम जन्मानस को योग के प्रतीज जागरुक किया गया इस दौरान जिलस्तरी अधिकारियों करमचारियों एन्सेसी के चात्रों ने रैली में हिस्सा लिया वहीं अंतराश्चिय योग दिवस पर सुभा साथ बजे से पीजी कॉलेज गोपिश्वर में जी आई सी गैर सैंट, कर्ण स्थली कर्ण प्रयाग, अलकननदा वा नंदाकिनी संकम नंद प्रयाग तता हिम्क्रीड स्थल ओली में योग अभ्यास कारिक्रम आयोजित किया ज रन फोर योग कारिक्रम का सुभारम किया गया, तो काफी बारिश हो रही है तो जो बच्चों की स्टेंथ है ठोड़ी कम रही, लेकिन बहुत ही जोरो शोरो से और एंथुजियाजम से जो हमारे NCC के अच्छे हैं और जो अनने हमारे यंग स्टूडिन सारों ने पार्टिस चैकिंग एवं मुखपिर के सूशना फर आरोपी मिलन वर्मा और आमिर को मोटर साइकल के साथ स्रिटकौल शेटर सेला कोई से ग्रिफ़तार किया, वहीं दोनों आरोपियों के पास से मोबाइल फोन बरा मत किये गए जिसके बाद दोनों आरोपियों को कोट में पेश किया गया देहरादून से इंडरिपाल सिंग की रिपोर्ट फ्लाल इस बुलिटिंग में इतना ही आप तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं के न्यूस हमस्कार